हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की जीत के जश्न के बीच मुख्यमंत्री पद के लिए दावेदारी की होड़ भी शुरू हो गई है। केंद्रीय मंत्री Rao Inderjit Singh ने यह कहकर अपना दावा पेश कर दिया है कि इस बार दक्षिणी हरियाणा से मुख्यमंत्री बनाए जाए। Rao Inderjit Singh इससे पहले भी खुलकर मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जाहिर कर चुके हैं। उधर अनिल विज भी टकटकी लगाए बैठे हैं। हालांकि BJP साफ कर चुकी है कि नायब सिंह सैनी ही दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे। मीडिया से बातचीत के दौरान गुड़गांव से सांसद Rao Inderjit Singh से पूछा गया कि उनकी सभा में यह डिमांड होती है कि उन्हें मुख्यमंत्री बनाई जाए, क्या वह चाहते हैं इस बार दक्षिण हरियाणा से मुख्यमंत्री हो? इस पर राव ने कहा, यह तो पार्टी का फैसला होगा, लेकिन जिस इलाके ने तीन बार भाजपा को सत्तासीन किया है उसे तवज्जो देनी चाहिए। चुनाव प्रचार के दौरान भी Rao Inderjit ने अपनी इच्छा खुलकर जाहिर की थी। 2014 और 2019 की तरह दक्षिण हरियाणा में भाजपा को एक बार फिर बम्पर सीटें मिली हैं। गुरुग्राम की सभी चार सीटों पर भाजपा ने कमल खिलाया है, तो वहीं फरीदाबाद और पलवल की नौ सीटों में से सात पर भगवा परचम लहराया। मैं दो सीटों पर कांग्रेस को जीत मिली। हालांकि नूह में सभी तीन सीटों पर कांग्रेस का डंका बजा। आपको बता दें कि Rao Inderjit दक्षिणी हरियाणा के कद्दावर नेता माने जाते हैं। कभी कांग्रेस की ताकत रहे Rao Inderjit Singh ने दक्षिणी हरियाणा को भाजपा का गढ़ बनाने में अहम भूमिका निभाई है। हालांकि अटेली सीट से उनकी बेटी आरती सिंह राव को बड़ी मुश्किल से जीत हासिल हुई। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में जीत का जश्न मना रही है, तो वहीं दूसरी तरफ उन्हीं के नेता भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। एक बार फिर से Rao Inderjit ने सीधे तौर पर यह बयान दिया है कि दक्षिणी हरियाणा से इस बार मुख्यमंत्री बनाए जाने चाहिए। उधर देखा जाए तो अनिल विज टकटकी लगाए बैठे हैं। अनिल विज कई बार CM पद को लेकर दावा ठोक चुके हैं। लगातार उनकी बयानबाजी से भारतीय जनता पार्टी में हड़कंप मच गया है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।